नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel stock of the day में। और आज हम बात करेंगे भारती airtel के बारे में। airtel का जो शेयर है टेलीकॉम सेक्टर की दिग्गज कंपनी है। और जैसा कि एक मोनोपोली बिजनेस टाइप होता है, इस तरीके का ये आप मान सकते हैं, क्योंकि देखिए दो ही टेलीकॉम ऑपरेटर हैं इंडिया में फ़िलहाल, एक तो जियो है और दूसरा airtel है। वोडाफोन अभी काफ़ी स्ट्रगल कर रहा है। हाँ, आज कुछ पॉजिटिव न्यूज़ हैं आई हैं कल में और आज में, तो उनकी वजह से उसमें बिल्कुल तेज़ी थोड़ी दिखाई दे रही है। बट अभी अगर हम बात करें तो एक मार्केट लीडर आपके स्कूल को कह सकते हैं airtel को, तो उसके बारे में बात करेंगे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, ताकि आपको न्यूज़ मार्क जो भी शेयर मार्केट के रिलेटेड न्यूज़ हैं, वीडियोज़ हैं, वो कंटिन्यूसली मिलते रहें। तो चलिए बात करते हैं airtel के बारे में। देखिए ये कल का जो प्राइस है यहाँ पे सात सौ सत्ताईस रुपये पे, यानी ऑल टाइम हाई इस, इसने बनाया है। कल लगभग पाँच परसेंट की इसमें तेज़ी थी, जो कि देखिए मॉर्निंग में जब ये ओपन हुआ था सिक्स नाइन्टी सेवन के लगभग था, और उसके बाद ये सेवन ट्वेंटी सेवन पे बंद हुआ था, और ये सात सौ इकतीस बत्तीस को टच करके आया है, यानी कि कल इसने अपना ऑल टाइम हाई बनाया है। तो देखिए इसके लिए आपको बताना चाहूँगा मैं, एक आप इससे पहले भी मैंने इसके लिए वीडियो बनाए हैं, चलिए आपको लेके चलता हूँ, एक बार दिखाता हूँ। देखिए ये, ये वन मंथ पहले का वीडियो है, एक महीने पहले का आप देख रहे होंगे airtel के बारे में। ये देखिए टू वीक, ये दो वीक पहले का वीडियो है। इससे पहले भी मैंने कंटिन्यूसली पहले भी देखिए airtel, airtel के बारे में जो वीडियो बनाया था एक महीने पहले की टारगेट सात सौ पचास रुपये, ठीक है जी। आज आप देख रहे होंगे कि टारगेट सेवन ट्वेंटी सेवन पे ऑलरेडी ट्रेंड कर रहा है, ठीक है जी। ये वन मंथ की बात है, इससे ज़्यादा की बात नहीं है। और इस टाइम क्या प्राइस है वो भी देख लेते हैं।
नहीं है।
देखिए जो वन मंथ पहले हमने वीडियो बनाया था, ये जुलाई अट्ठाईस की बात कर रहा हूँ मैं, और जो इसका प्राइस है तो फाइव सिक्सटी सेवन, पाँच सौ सड़सठ रुपये था।
ठीक है जी। ये जो इसका वन डे का रिटर्न आज आपको यहाँ पे दिखाया रहा हूँ मैं, वन डे का जो रिटर्न है पाँच पॉइंट छः परसेंट आज का है। देखिए वन वीक का रिटर्न देखें तो इसका ये जो रिटर्न है टू पॉइंट फाइव ज़ीरो का है।
तो उस टाइम भी मैंने आपको बताया था कि आपको इसको में बाइंग करनी चाहिए, आप खरीद सकते हैं। और इसके बाद देख सकते हैं आप क्या बढ़िया तेज़ी इसमें दिखाई दी है।
अगर हम बात करें अभी रेड फ्लैग नहीं है।
देखिए उसके बाद ये जो वीडियो है ज़्यादा पुराना नहीं है, इकतीस अगस्त का है ये।
अगर हम बात करते हैं फोरकास्टिंग के बारे में तो देखिए जो लेवल फोरकास्ट किए जा रहे हैं इसमें एनालिसिस की जो राय है, तीस एनालिसिस हैं जो इसको कवर कर रहे हैं, जिसमें से सभी बोल रहे हैं कि आपको इसमें बाइंग करनी चाहिए।
और इस उस समय देखिए छः सौ चौंसठ रुपये इसका प्राइस था, यानी कि आज दस दिन पंद्रह भी हुए हैं, केवल दस से पंद्रह दिन हुए हैं। और उस टाइम भी मैंने आपको बताया था कि आपको इसमें बाइंग करनी चाहिए। और अभी आज देख सकते हैं कि ये छः सौ चौंसठ से भी कितना ऊपर अभी ट्रेंड कर रहा है।
और जो लेवल फोरकास्ट किए जा रहे हैं वो देखिए अभी।
तो इस तरह से कंटिन्यूसली मैंने इसके बारे में आपको राय दी थी कि आप इसको बाइंग करिए, इसको आप अपने पोर्टफोलियो में ऐड कीजिएगा। इसके अलावा देखिए एक महत्वपूर्ण वीडियो कल अपलोड किया था IRCTC के बारे में, वो आप जाके देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। हम बात करते हैं airtel के बारे में। देखिए भारती airtel ये टिकर टेप पे हम आपको लेके आए हूँ, अच्छा प्लेटफॉर्म है किसी भी शेयर के एनालिसिस करने के लिए। तो अभी देखिए चेकलिस्ट में अगर हम बात करें तो जो करंट प्राइस है इसका इंट्रिंसिक वैल्यू से ज़्यादा है, रिटर्न वर्सेस एफडी रेट में रेड फ्लैग है और डिविडेंड के बारे में कोई ज़्यादा इन्फॉर्मेशन इसकी नहीं है। और एंट्री पॉइंट भी अभी स्टॉक ओवरबोर्ड जोन में है, क्योंकि काफ़ी बढ़िया तेज़ी एक रैली आई हुई है शेयर में, जिसकी वजह से इसमें काफ़ी तेज़ी है। केवल हाँ शेयर में कोई भी ना रेड फ्लैग नहीं है, आप इसमें एंटर कर सकते हैं, एक अच्छी बात है। देखिए वन ईयर की अगर मैं रिटर्न की बात करूँ तो पेंडेमिक सिचुएशन होने के बावजूद इसने पचास परसेंट का रिटर्न बना के आपको दिया है। तीन सौ चौरानवे का लो और सात सौ चौंतीस रुपये का आई, जो कि इसने कल ही बनाया था, ठीक है जी। और ये चार्ट देखिए, ये केवल कल का चार्ट है, छः सौ छियानवे रुपये का लो और सात सौ चौंतीस का इसने हाइक बनाया था, कल का ही है। आप देख सकते हैं क्या बढ़िया तेजी। और कल एक जो टेलीकॉम की एक न्यूज़ आई थी एजीआर के बारे में गवर्नमेंट के, तो उसके बाद शेयर में काफ़ी बूम आ गया है और मार्केट लीडर है। वैसे भी आप इसमें बिल्कुल इन्वेस्ट कर सकते हैं, अभी भी मौका है, इसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। देखिए बात करते हैं अगर हम शेयर, अगर हम बात करें शेयर के होल्डिंग पैटर्न के बारे में तो पचास पचपन परसेंट के लगभग की जो होल्डिंग प्रमोटर्स के पास है, म्यूचुअल फंड के पास बारह परसेंट से ज़्यादा की होल्डिंग, लगभग आठ परसेंट की डी I I के पास है और एफ I I के पास लगभग उन्नीस परसेंट की होल्डिंग है। तो शेयर का जो होल्डिंग पैटर्न है वो भी काफ़ी अच्छा है। और अगर मैं बात करता हूँ शेयर की फोरकास्टिंग के बारे में कि क्या फोरकास्ट लेवल किए जा रहे हैं, तीस एनालिसिस जो इसको कवर कर रहे हैं, जिसमें से हंड्रेड परसेंट यानी सभी के सभी बोल रहे हैं कि आपको इसमें बाइंग करनी चाहिए। और जो लेवल फोरकास्ट किए जा रहे हैं, देखिए सितंबर 2022 के लिए 846 का टारगेट इसमें बताया जा रहा है। अगर मैं करंट प्राइस से कंपेयर करता हूं तो ये जो है सोलह परसेंट से ज़्यादा का इसमें आपको हाइक मिलने की पॉसिबिलिटीज़ है। और जैसा कि ये 840 जो बता रहा है, अगर जिस हिसाब से ये मार्केट चल रहा है तो अगर मैं देखूं तो ये अभी इस महीने में ही आप इसको ये इसको टच कर जाएगा। तो देखिए काफ़ी अच्छा शेयर है। अगर आपने होल्डिंग पहले से ली हुई है, अगर आप प्रॉफिट बुक करना चाह रहे हैं, आपने अगर पहले से लिया खरीदा हुआ है तो आप इसमें बिल्कुल प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। अपनी सारी क्वांटिटी न बे-, न बेचें, जो भी आपका प्रॉफिट है उसको बुक कर लें, यानी कि आधा आधी क्वांटिटी आप बेच सकते हैं और आधे शेयर आप रख सकते हैं अगर आपको लग रहा है तो। अगर लॉन्ग टर्म के लिए है तो कोई इशू नहीं है, आप इसको रख सकते हैं। फिर भी कहीं भी इन्वेस्ट करने से पहले आप अपने खुद के एनालिसिस जरूर करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की राय आप जरूर लीजिएगा। इसके अलावा अगर आप ट्रेडिंग करना चाहते हैं, शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपको डीमेट अकाउंट की आवश्यकता होती है। वन ईयर के लिए जो डीमेट अकाउंट का कोई चार्ज नहीं है। एंजल ब्रोकिंग का अच्छा प्लेटफॉर्म है जिसमें अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। बीस रुपये ब्रोकरेज चार्जेस केवल आपको देना होता है। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है जिस पर क्लिक करके आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो ये थी जानकारी भारती एयरटेल के बारे में। अगर जानकारी आपको अच्छी लगी हो लाइक और सब्सक्राइब कर इंकरेज कीजिएगा। Thank you very much for watching.